आज हम इस चैप्टर का अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम फंक्शंस के कंपोजिशन के बारे में पढ़ेंगे। तो इस टॉपिक में हम सबसे पहले ये पढ़ेंगे कि कंपोजिट फंक्शन क्या होता है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि किसी भी कंपोजिट फंक्शन के डिफाइन होने की क्या-क्या कंडीशंस होती हैं। एंड इस टॉपिक के सबसे लास्ट में हम ये सीखेंगे कि कंपोजिट फंक्शन कैसे फाइंड करते हैं। तो चलिए अब हम इसका पहला कंसेप्ट स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम ये सीखेंगे कि कंपोजिट फंक्शन क्या होता है। माना हमारे पास दो फंक्शन है, f x and g x. And function f x कुछ इस तरह से डिफाइन है कि हम इसमें जो भी इनपुट देते हैं यह आउटपुट में उसकी डबल वैल्यू देता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम इसमें x input देते हैं तो यह हमें आउटपुट में 2x देता है। एंड फंक्शन g कुछ इस तरह से डिफाइन है कि यदि हम इसमें कुछ इनपुट देते हैं तो यह आउटपुट में हमें उस इनपुट की थ्री टाइम्स वैल्यू देता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम इसके इनपुट में x देते हैं तो हमें आउटपुट में 3x मिलता है। अब हमें ये फाइंड करना है कि यदि मैं फंक्शन fx में कुछ इनपुट दूं तो फंक्शन gx का आउटपुट क्या होगा यदि फंक्शन fx का आउटपुट फंक्शन gx का इनपुट हो। तो चलिए अब हम इसका आंसर फाइंड करने की कोशिश करते हैं। हमने फंक्शन fx में देखा कि जब हम इसमें x input देते हैं तो हमें आउटपुट में 2x मिलता है। अब फंक्शन fx का आउटपुट 2x फंक्शन gx के लिए इनपुट होगा, जिससे कि gx का आउटपुट हमें 6x के इक्वल मिलेगा, क्योंकि हमने देखा था कि फंक्शन gx output में हमें इनपुट के थ्री टाइम्स वैल्यू देता है। तो अब ये जो पूरा सिस्टम है यह कंपोजिट फंक्शन कहलाता है। तो अब आपको यहां से ये समझ में आ गया होगा कि जो कंपोजिट फंक्शन होता है वह दो या दो से ज्यादा फंक्शंस का एक सिस्टम होता है, जिसमें एक फंक्शन का आउटपुट दूसरे फंक्शन का इनपुट होता है। तो अभी तक आपके ये समझ में आ गया होगा कि कंपोजिट फंक्शन क्या होता है। अब हम इस वीडियो में ये सीखने वाले हैं कि कंपोजिट फंक्शंस को हम मैथमेटिकली कैसे रिप्रेजेंट करते हैं एंड उसके अलावा कंपोजिट फंक्शंस के डिफाइन होने के लिए क्या-क्या कंडीशंस होती हैं। इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। माना हमारे पास तीन सेट हैं, A, B and C, and एक फंक्शन f set A से सेट बी में डिफाइन है एंड दूसरा फंक्शन g set B से सेट सी में डिफाइन है। अब यदि हम सेट ए में कोई एलिमेंट लें x, तो इसके करस्पॉन्डिंग फंक्शन f का आउटपुट होगा f of x, जो कि सेट बी का एलिमेंट होगा।
एंड हम ये एज्यूम कर चुके हैं कि जो सेट बी के एलिमेंट्स हैं, वह फंक्शन g के लिए इनपुट होंगे। तो यहाँ जो f of x है, वह g के लिए इनपुट हो जाएगा। एंड इसके करस्पॉन्डिंग जो फंक्शन g का आउटपुट है, वह होगा g of f of x, जो कि सेट सी का एलिमेंट होगा। एंड जो ये g of f of x है, यही कंपोजिट फंक्शन कहलाता है। इसे हम g O f of x से रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि सेट ए से सेट सी में डिफाइन होगा। एंड इस composite function g O f of x को हम लिख सकते हैं g of f of x for all x belongs to set A, यानी कि ये ए के सभी एलिमेंट्स के लिए ट्रू होगा। अब आपने यहां देखा था कि जो फंक्शन f का आउटपुट था वह फंक्शन g के लिए इनपुट बन रहा था। तो इसे हम मैथमेटिकली कुछ इस प्रकार कह सकते हैं कि फंक्शन f की रेंज फंक्शन g के डोमेन के सबसेट होनी चाहिए। अब यहां कंपोजिट फंक्शन में ध्यान देने वाली बात यह है कि जो इनर फंक्शन fx है वह इसमें पहले ऑपरेट होगा एंड उसके बाद आउटर फंक्शन g ऑपरेट होगा। अब आपको यहां यह कंफ्यूजन हो रहा होगा कि ये ऑपरेट होने का मतलब क्या है, तो इसे हम जब आगे एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे वहां सीखेंगे। अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। माना इस एग्जाम्पल में भी हमारे पास तीन सेट्स हैं, A, B and C, and function g set A से सेट बी में डिफाइन है and function f set B से सेट सी में डिफाइन है। तो जैसा कि हमने पिछले एग्जाम्पल में देखा था, उसी प्रकार हम इसमें भी सेट ए में एक एलिमेंट x एज्यूम करेंगे, जिसके करस्पॉन्डिंग फंक्शन g का आउटपुट सेट बी में लाई करेगा, जो कि g ऑफ x के इक्वल होगा। एंड यह element g of x function f के लिए इनपुट होगा एंड इसके करस्पॉन्डिंग जो आउटपुट होगा वह होगा f of g of x, and ये f of g of x ही कंपोजिट फंक्शन कहलाता है। एंड इसे हम f O g of x से रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि सेट ए से सेट सी में डिफाइन होता है। तो यहां हम इस composite function f O g of x को लिख सकते हैं f of g of x for all x belongs to A. यहां भी इस कंपोजिट फंक्शन के डिफाइन होने के लिए यह कंडीशन होगी कि फंक्शन g की रेंज फंक्शन f के डोमेन की सबसेट होनी चाहिए।
अब इस कंपोजिट फंक्शन में फंक्शन gx जो कि इनर फंक्शन है वह पहले ऑपरेट करेगा एंड आउटर फंक्शन f बाद में ऑपरेट करेगा। अब आपने यहां देखा कि हमने पहले एग्जाम्पल में composite फंक्शन g O F x को डिफाइन किया था एंड सेकंड एग्जाम्पल में हमने composite function f O g x को डिफाइन किया था। लेकिन क्या ये दोनों कंपोजिट फंक्शन इक्वल हैं? Generally G O F F O G के इक्वल नहीं होता। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि आपको कहीं जी ओ एफ लिखा दिखे तो उसका मतलब होता है जी ओ एफ एक्स। इसी प्रकार एफ ओ जी का मतलब होता है एफ ओ जी एक्स एंड ये दोनों ही कंपोजिट फंक्शंस होते हैं। तो हमने यहाँ इन कंपोजिट फंक्शंस में ये कंडीशन देखी थी कि पहले फंक्शन की रेंज दूसरे फंक्शन के डोमेन की सबसेट होनी चाहिए। अब ऐसा क्यों होता है, इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। माना हमारे पास सेट ए कुछ इस प्रकार का है एंड सेट बी कुछ इस तरह का है and set C and set D कुछ इस प्रकार के हैं। अब एक फंक्शन f सेट ए से सेट बी में कुछ इस प्रकार डिफाइन है एंड एक फंक्शन g सेट सी से सेट डी में कुछ इस प्रकार डिफाइन है। तो अब यदि हम composite फंक्शन g O F x की बात करें तो वह सेट ए से सेट डी में डिफाइन होगा, यानी कि इस कंपोजिट फंक्शन के लिए इनपुट होगा सेट ए एंड आउटपुट हो जाएगा सेट डी। अब यदि हम फंक्शन f की बात करें तो हमारे पास सभी इनपुट्स के लिए कोई ना कोई आउटपुट है एंड इस कंपोजिट फंक्शन के डिफाइन होने के लिए फंक्शन f का आउटपुट फंक्शन g का इनपुट होना चाहिए। अब माना हमने फंक्शन f के आउटपुट के कुछ एलिमेंट्स फंक्शन g में इनपुट हैं। यहां हम देख सकते हैं कि एलिमेंट 5 अभी इसका इनपुट नहीं है एंड इन चारों एलिमेंट्स के करस्पॉन्डिंग फंक्शन g में हमें कुछ ना कुछ आउटपुट मिल रहा है। तो हमने यहां देखा था कि एलिमेंट 5 फंक्शन g का इनपुट नहीं था एंड हम यहां क्लियरली देख सकते हैं कि जो एलिमेंट 5 है वह फंक्शन f में एलिमेंट c की इमेज है। अब यदि हमें सेट ए के एलिमेंट c के लिए कंपोजिट फंक्शन का आउटपुट देखना हो तो वह क्या होगा? हम यहां से देख सकते हैं कि फंक्शन f के लिए c की इमेज है 5 एंड फंक्शन g के डोमेन में 5 है ही नहीं, तो इसका मतलब हमें फंक्शन g का आउटपुट 5 के करस्पॉन्डिंग मिलेगा ही नहीं। इसका मतलब एलिमेंट c के लिए कंपोजिट फंक्शन डिफाइन ही नहीं होगा।
तो अब इसके डिफाइन होने के लिए क्या करना है? अब सिंस एलिमेंट c की इमेज 5 है तो इस 5 को सेट c का एलिमेंट होना ही होगा, तभी हमारा कंपोजिट फंक्शन डिफाइन होगा। एंड माना 5 की जो इमेज है वह फंक्शन g में r है। तो हमने यहां से देखा कि यह कंपोजिट फंक्शन तभी डिफाइन होगा जबकि सेट b सेट c का सबसेट हो। तो अब आप यदि पिछले दोनों एग्जाम्पल्स को रिकॉल करो तो वहां हमने देखा था कि पहले फंक्शन की रेंज दूसरे फंक्शन के डोमेन की सबसेट होनी चाहिए और यहां हमने उसका रीजन देख लिया है। यानी कि यहां हम कह सकते हैं कि इस composite function G O F of x को डिफाइन होने के लिए फंक्शन f की रेंज फंक्शन d के डोमेन की सबसेट होनी चाहिए। अभी तक हम ये सीख चुके हैं कि कंपोजिट फंक्शंस क्या होते हैं और उनके डिफाइन होने के लिए क्या-क्या कंडीशंस होती हैं। अब हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि कंपोजिट फंक्शन को फाइंड कैसे करते हैं। इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। इस एग्जांपल में ये गिवन है कि एक फंक्शन है f जो कि set of real numbers R से आर में डिफाइन है एंड फंक्शन एफ एक्स इस प्रकार डिफाइन है कि f x is equal to x square and function g भी आर से आर में डिफाइन है and g x is equal to two x minus one. तब हमें composite functions F O G, G O F, F O F and G O G find करने हैं। तो हम सबसे पहले एफ ओ जी फाइंड करने की कोशिश करते हैं। हम ये पढ़ चुके हैं कि हम एफ ओ जी को लिख सकते हैं F O G of x and F O G of x is equal to f of g of x. अब यहां हम देख सकते हैं कि जो इनर फंक्शन है वह है g x and outer function है एफ एक्स। और कंपोजिट फंक्शंस के लिए हम ये कंडीशन पढ़ चुके हैं कि इनर फंक्शन की रेंज आउटर फंक्शन के डोमेन की सबसेट होनी चाहिए। तो हम सबसे पहले यहाँ जी एक्स की रेंज फाइंड करने की कोशिश करते हैं। सिंस जी एक्स एक पॉलिनोमियल फंक्शन है तो इसकी रेंज होगी set of real numbers and function f x भी एक पॉलिनोमियल है जो कि रियल नंबर्स के लिए डिफाइन है, तो इसका मतलब फंक्शन एफ एक्स का डोमेन होगा आर। तो हम यहां से देख सकते हैं कि जो जी एक्स की रेंज है वह फंक्शन एफ एक्स के डोमेन के इक्वल ही है। इसका मतलब यहाँ composite function f O g of x की कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो हम इसे यहाँ आसानी से फाइंड कर सकते हैं।
अब हम इसे कैसे फाइंड करेंगे? हम यहाँ इस कंपोजिट फंक्शन में देख सकते हैं कि इनपुट है हमारा gx एंड gx की वैल्यू गिवन है 2x minus one. तो ये हमारा कंपोजिट फंक्शन हो जाएगा f of two x minus one. And हम इस क्वेश्चन में देख सकते हैं कि जो फंक्शन एफ एक्स है वह कुछ इस तरह से डिफाइन है कि हम इसमें जो भी इनपुट देते हैं वह आउटपुट में हमें उस इनपुट का स्क्वायर कर देता है। तो यहाँ जो इनपुट है वह है टू एक्स माइनस वन, तो हमें इसका आउटपुट मिलेगा टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। जब हम इसे आगे सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा four x square minus four x plus one, यानी कि हमें यहाँ से composite function f O g of x की वैल्यू मिली है four x square minus four x plus one. इसी प्रकार अब हम composite function g O f find करने की कोशिश करते हैं। तो हम इस फंक्शन जी ओ एफ को भी लिख सकते हैं g O f of x and it will be equal to g of f of x. अब यहाँ इनर फंक्शन एफ एक्स है एंड आउटर फंक्शन है जी। तो पहले हम इनर फंक्शन एफ एक्स की रेंज निकालने की कोशिश करते हैं। सिंस जो फंक्शन एफ एक्स है वह एक्स स्क्वायर के इक्वल है, तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि जो इसकी रेंज होगी वह नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स के सेट्स के इक्वल होगी। एंड फंक्शन जी एक पॉलिनोमियल है जो कि सभी रियल नंबर्स के लिए डिफाइन है, तो फंक्शन जी का डोमेन हो जाएगा सेट ऑफ रियल नंबर्स। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि जो एफ एक्स की रेंज है वह जी एक्स के डोमेन की सबसेट है, यानी कि ये जो कंपोजिट फंक्शन है g of f of x यह डिफाइन होगा। अब हम इसकी वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। यहाँ इनर फंक्शन है एफ एक्स जो कि डिफाइन है एक्स स्क्वायर के इक्वल, तो ये कंपोजिट फंक्शन हो जाएगा हमारा g of x square. And function g of x इस प्रकार डिफाइन है कि जब हम इसमें इनपुट x देते हैं तो यह हमें आउटपुट में टू एक्स माइनस वन देता है। तो अब यदि हम इसमें इनपुट एक्स स्क्वायर देंगे तो यह हमें आउटपुट में two x square minus one देगा। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि हमें g O f of x भी मिल गया है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि हमें composite function f O g of x की वैल्यू मिली है four x square minus four x plus one के equal and composite function g of f of x की वैल्यू हमें मिली है two x square minus one. यहाँ से हम देख सकते हैं कि g O f is not equal to f O g.
यानी कि हम यहाँ से ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जनरली कंपोजिट फंक्शंस कम्यूटेटिव नहीं होते हैं। तो अब हमने यहाँ F O G and G O F तो फाइंड कर लिए हैं। अब आपको composite functions F O F and G O G find करने हैं। तो अब आप इन फंक्शंस को खुद से फाइंड करने की कोशिश कीजिए। So please pause the video here and take four minutes to find these functions. I hope आप सभी ने ये दोनों कंपोजिट फंक्शंस फाइंड कर लिए होंगे। तो चलिए अब हम इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम एफ ओ एफ को देखते हैं। हम कंपोजिट फंक्शन एफ ओ एफ को लिख सकते हैं F O F of x and it will be equal to f of f of x. तो इस कंपोजिट फंक्शन के डिफाइन होने के लिए इनर फंक्शन एफ की रेंज आउटर फंक्शन एफ के डोमेन के सबसेट होनी चाहिए। यहाँ बस फर्क इतना है कि यहाँ जो इनर एंड आउटर फंक्शन है वह दोनों ही सेम फंक्शन है। तो फंक्शन एफ की रेंज होगी R plus and function f का डोमेन होगा set of real numbers. And हम यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं कि जो एफ की रेंज है वह एफ की डोमेन की सबसेट है, यानी कि composite function f of f of x define होगा। एंड अब हम इसकी वैल्यू आसानी से फाइंड कर सकते हैं और इसकी वैल्यू हमें x की पावर फोर के इक्वल मिलेगी। इसी प्रकार अब हम GOG को सॉल्व करते हैं। कंपोजिट फंक्शन GOG को हम लिख सकते हैं GOG of x and it will be equal to g of g of x. यहाँ भी inner and outer function same है जो कि फंक्शन जी एक्स के इक्वल है। तो हम इसकी पहले डोमेन एंड रेंज फाइंड करते हैं। तो फंक्शन जी का डोमेन आर है एंड इसकी रेंज भी आर के इक्वल है, यानी कि इसके रेंज एंड डोमेन दोनों ही इक्वल है। तो जो कंपोजिट फंक्शन के डिफाइन होने की कंडीशन है वह यहाँ सेटिस्फाई होगी। तो अब हम इस कंपोजिट फंक्शन को आगे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। एंड जब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे then we get g of g of x is equal to four x minus three. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि हम कंपोजिट फंक्शंस कैसे फाइंड करते हैं। चलिए अब हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में दो functions f and g given है एंड उन दोनों फंक्शंस के डिफाइन होने के लिए कंडीशंस भी गिवन है और दोनों ही functions f and g set of ordered pairs की फॉर्म में हमें गिवन है। तब हमें composite function G O F find करना है।
तो चलिए अब इसे डिस्कस करते हैं। हम ये सीख चुके हैं कि जो कंपोजिट फंक्शन में जो भी फंक्शंस इन्वॉल्व होते हैं तो उनकी हमें डोमेन एंड रेंज पता होनी चाहिए, ताकि हम ये डिसाइड कर पाएँ कि जो कंपोजिट फंक्शन है वह डिफाइन है या नहीं। तो इस कंपोजिट फंक्शन में दो functions f and g involve हैं तो हम सबसे पहले f and g के रेंज एंड डोमेन फाइंड करने की कोशिश करते हैं। यदि हम सबसे पहले फंक्शन f को देखें तो यह हमें सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में दे रखा है और हम जानते हैं जब भी कोई फंक्शन set of ordered pairs की फॉर्म में दे रखा हो तो ऑर्डर्ड पेयर्स के फर्स्ट एलिमेंट का सेट उसके डोमेन के इक्वल होता है। तो यहां से फंक्शन f का डोमेन हो जाएगा one, three and four. And यदि अब हम रेंज की बात करें तो हम जानते हैं कि यदि फंक्शन set of ordered pairs की फॉर्म में दे रखा हो तो ऑर्डर्ड पेयर्स के सेकंड एलिमेंट्स का सेट उस फंक्शन की रेंज के इक्वल होता है। तो यहां से फंक्शन f की रेंज हो जाएगी वन, टू एंड फाइव। अब सिंस g भी सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में दे रखा है तो इसके भी डोमेन एंड रेंज हम आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो फंक्शन g के लिए डोमेन होगा one, two and five and range होगी वन एंड थ्री। अब सिंस हमें composite function g O f find करना है तो इसके डिफाइन होने के लिए फंक्शन f की रेंज फंक्शन g के डोमेन की सबसेट होनी चाहिए। और हम यहां से क्लियरली देख सकते हैं कि फंक्शन f की रेंज फंक्शन g के डोमेन की सबसेट है। तो अब हम इस फंक्शन जी ओ एफ को कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं। अब हम यहां से देख सकते हैं कि जो फंक्शन जी ओ एफ है उसके लिए इनपुट होगा फंक्शन f का डोमेन एंड आउटपुट होगा फंक्शन g की रेंज। यानी कि जो इस कंपोजिट फंक्शन में x है उसकी वैल्यू हमें फंक्शन f के डोमेन से मिलेगी। एंड f का डोमेन हम फाइंड कर चुके हैं तो जो x की वैल्यूज हैं वो होंगी वन, थ्री एंड फोर। तो अब हमें इस कंपोजिट फंक्शन को फाइंड करने के लिए क्या करना है? सबसे पहले हमें इन x की वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग फंक्शन fx की वैल्यूज फाइंड करनी है एंड जो भी हमें फंक्शन fx की वैल्यूज मिलेंगी उनके करस्पॉन्डिंग हमें इस पूरे फंक्शन g of f x की वैल्यूज फाइंड करनी है। एंड हम जानते हैं कि फंक्शन f कुछ इस प्रकार डिफाइन है, तो हम यहां से कह सकते हैं कि x की वैल्यूज वन, थ्री एंड फोर के लिए फंक्शन f की ये वैल्यूज होंगी।
यानी कि यहाँ से हम देख सकते हैं कि हमें फंक्शन f की वैल्यूज मिली है वन, टू एंड फाइव। अब इनके करस्पॉन्डिंग हम g की वैल्यूज फाइंड करेंगे, तब हमें कंपोजिट फंक्शन की वैल्यूज मिलेंगी। एंड इनके करस्पॉन्डिंग फंक्शन g की वैल्यूज कुछ इस तरह की होंगी। तो अब हम x की अलग अलग वैल्यूज के लिए इस कंपोजिट फंक्शन की वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यदि हम x is equal to one पर देखें तो x is equal to one पर हम इसे लिख सकते हैं कि g O f of one is equal to g of f of one and f of one की वैल्यू टू के इक्वल है तो इसको हम लिख सकते हैं g of two and g of two की भी वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं, वो थ्री के इक्वल है तो इसकी फाइनल वैल्यू हमें थ्री के इक्वल मिल जाएगी। यानी कि हम यहाँ से कह सकते हैं कि हमें g of f of one की वैल्यू थ्री के इक्वल मिली है। तो इसी प्रकार आप g of f of three and g of f of four की वैल्यू आसानी से फाइंड कर सकते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार की होंगी। तो अब अगर आप इस कंपोजिट फंक्शन को भी सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में लिखना चाहो तो हम इसे कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, जिसमें हमें ऑर्डर्ड पेयर्स मिलेंगे one comma three, three comma one and four comma three. And यहां से हम क्लियरली देख सकते हैं कि इस कंपोजिट फंक्शन का डोमेन होगा one, three and four and range होगी वन एंड थ्री। अब हम इसी क्वेश्चन को एरो डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। हमने इस क्वेश्चन में अभी तक फाइंड किया है कि जी ओ एफ क्या होगा, फंक्शन जी ओ एफ की रेंज क्या होगी एंड फंक्शन जी ओ एफ की डोमेन क्या होगी। अब हम इसको एरो डायग्राम से देखते हैं। तो फंक्शन एफ के लिए एरो डायग्राम हम कुछ इस प्रकार का बना सकते हैं। इसी प्रकार फंक्शन जी के लिए भी हम एरो डायग्राम कुछ इस तरह से बना सकते हैं। अब जो कंपोजिट फंक्शन जी ओ एफ है वह फंक्शन एफ के डोमेन से फंक्शन जी के रेंज में डिफाइन होगा and composite function G O F के लिए फंक्शन एफ का आउटपुट फंक्शन जी के लिए इनपुट हो जाएगा। अब यदि हम सबसे पहले फंक्शन एफ के इनपुट वन को देखें तो इसके करस्पॉन्डिंग हमें फंक्शन एफ का आउटपुट मिलेगा टू एंड ये टू फंक्शन जी के लिए इनपुट हो जाएगा, जिसके करस्पॉन्डिंग हमें फंक्शन जी का आउटपुट मिलेगा थ्री। यानी कि यदि अब इस कंपोजिट फंक्शन को हम देखें तो इसमें एलिमेंट वन के लिए हमें आउटपुट मिला है थ्री। तो हम यहां से देख सकते हैं कि जो हमने कंपोजिट फंक्शन को सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में लिखा था तो वहां हमें एक ऑर्डर्ड पेयर मिला था वन कॉमा थ्री।
अब यदि हम सेकंड एलिमेंट थ्री को देखें तो तो इसके करस्पॉन्डिंग फंक्शन f का आउटपुट होगा फाइव एंड ये फाइव फंक्शन g के लिए इनपुट बनेगा, जिसके लिए फंक्शन g का आउटपुट होगा वन। यानी कि इस कंपोजिट फंक्शन g O F के लिए एलिमेंट थ्री के लिए आउटपुट होगा वन। एंड आप जी ओ एफ के ऑर्डर्ड पेयर्स में भी देख सकते हैं कि वहां हमें थ्री कॉमा वन एक ऑर्डर्ड पेयर मिला है। इसी प्रकार हम एफ के अगले एलिमेंट फोर के लिए भी देख सकते हैं। इसके लिए एफ का आउटपुट होगा वन, जो कि फंक्शन जी का इनपुट होगा, एंड इसके करस्पॉन्डिंग फंक्शन जी का आउटपुट होगा थ्री। एंड इस कंपोजिट फंक्शन जी ओ एफ के लिए फोर के करस्पॉन्डिंग आउटपुट हमें थ्री के इक्वल मिलेगा, इसलिए हमें एक ऑर्डर पेयर फोर कॉमा थ्री मिला था। तो आप यहां से देख सकते हैं कि हम इस टाइप के क्वेश्चंस को एरो डायग्राम से भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि यदि इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो आपको वो एरो डायग्राम से सॉल्व नहीं करना, क्योंकि एरो डायग्राम से कॉपी में लिखना काफी टफ होता है। तो अभी तक हमने इस क्वेश्चन में composite function G O F find किया था। अब आपको composite function F O G find करना है। तो अब आप इस वीडियो को तीन मिनट्स के लिए यहीं पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। I hope आप में से काफी स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो अब आप अपनी स्क्रीन पर इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं। चलिए अब हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें एक फंक्शन गिवन है f x is equal to four x plus three upon six x minus four, and ये फंक्शन x की वैल्यू टू बाई थ्री के अलावा x की सभी वैल्यूज के लिए डिफाइन है। तब हमें ये प्रूफ करना है कि f of f x is equal to x for all x where x is not equal to two by three. तो चलिए अब इसका हम सॉल्यूशन देखते हैं। सिंस हमें निकालना है f O f x and हम इसको लिख सकते हैं f of f of x के इक्वल। अब इस कंपोजिट फंक्शन के डिफाइन होने के लिए हम सबसे पहले फंक्शन एफ एक्स के रेंज एंड डोमेन फाइंड करेंगे। जब हम इसके डोमेन एंड रेंज फाइंड करेंगे तब हमें डोमेन ये मिलेगा एंड रेंज ये मिलेगी। एंड हम यहां से क्लियरली देख सकते हैं कि फंक्शन एफ की रेंज फंक्शन एफ के डोमेन की सबसेट है, यानी कि जो गिवन कंपोजिट फंक्शन है वह डिफाइन होगा। तो अब हम इसको आगे सॉल्व करने के लिए यहाँ फंक्शन एफ एक्स की वैल्यू पुट करेंगे। जब हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा फंक्शन कुछ इस तरह का मिलेगा।
अब हमें पता है कि हमारा फंक्शन एफ एक्स किस तरह से डिफाइन है, तो अब हम इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो जब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे तो हमारा जो फाइनल आंसर मिलेगा वह x के इक्वल मिलेगा। तो आप यहां से देख सकते हो कि हमने ये प्रूव कर दिया है कि f of f of x is equal to x। अभी तक आपने जितने भी कंसेप्ट पढ़े हैं उन पर बेस्ड एक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमें दो फंक्शंस दे रखे हैं, f x which is equal to mod x and second function है g x and it is equal to mod of five x minus two. तब हमें composite functions F O G and G O F find करने हैं। तो अब आप इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। So please pause the video here and take four minutes to solve this question. I hope आप सभी ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए अब इसका सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। सिंस हमें यहाँ कंपोजिट फंक्शंस फाइंड करने हैं तो हम सबसे पहले ये देखेंगे कि ये कंपोजिट फंक्शन डिफाइन है या नहीं। तो इसके लिए हम सबसे पहले फंक्शंस f and g के डोमेन एंड रेंज फाइंड करेंगे। तो यहां से जो फंक्शन एफ एक्स है वह डिफाइन है कि f x is equal to mod x. तो हम यहां से कह सकते हैं कि इसका डोमेन होगा आर एंड इसकी रेंज होगी जीरो टू इन्फिनिटी एंड यहां जीरो को भी इंक्लूड किया गया है। एंड फंक्शन जी है वह इस प्रकार डिफाइन है। तो यहां से इसका डोमेन भी आर होगा एंड इसकी रेंज भी जीरो टू इन्फिनिटी ही होगी। यहां से हम क्लियरली देख सकते हैं कि फंक्शन जी एक्स की रेंज फंक्शन एफ एक्स के डोमेन की सबसेट है एंड इसी प्रकार फंक्शन एफ एक्स की रेंज फंक्शन जी एक्स के डोमेन की सबसेट है। तो हम यहां से कह सकते हैं कि दोनों ही composite function F O G and G O F define होंगे। अब हम इनकी वैल्यूज आसानी से निकाल सकते हैं। तो जब हम F O G of x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो वह मिलेगी हमें mod of five x minus two के इक्वल। इसी प्रकार हमें composite function G O F x की वैल्यू मिलेगी mod five mod x minus two. तो अब आप यहां से देख सकते हो कि हमें F O G of x मिल गया and G O F of x की वैल्यू भी मिल गई है। तो अभी तक हमने इस टॉपिक में जितने भी कंसेप्ट्स पढ़े हैं उनकी समरी ये है। इस टॉपिक में हमने सबसे पहले ये सीखा कि कंपोजिट फंक्शन क्या होता है। उसके बाद हमने कंपोजिट फंक्शंस के डिफाइन होने की कंडीशंस के बारे में पढ़ा एंड उसके बाद हमने ये सीखा कि कंपोजिट फंक्शंस को हम कैलकुलेट कैसे करते हैं। इसके साथ साथ हमने कंपोजिट फंक्शंस की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में भी देखा था।
अब आपको ये रेफरेंस क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं।